जय हिंद साथियों, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। स्वागत है हमारे सरकारी जॉब यूट्यूब चैनल के अंदर। साथियों, आज हम बात करने हैं दिल्ली पुलिस होमगार्ड के बारे में। जो भी बच्चे दिल्ली पुलिस फिजिकल में रह गए थे, रिटर्न एग्जाम में रह गए थे, उनको अगर सपना है दिल्ली पुलिस में जॉब करने का, दिल्ली पुलिस की वर्दी पहनने का, उनके लिए बहुत ही सुनहरा मौका आ गया है। वो दिल्ली पुलिस होमगार्ड के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और उसके अंदर सिलेक्शन प्रोसीजर अपना अपना के और उसको फाइनल जॉब में पा सकते हैं। अभी बात करते हैं क्या इसके अंदर क्राइटेरिया रहने वाला है, कितने पोस्टें रहने वाले, क्या है परमानेंट रहने वाला है, एज क्या रहने वाले, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने है, एनसीसी सर्टिफिकेट के बारे में क्या बात हो रही है, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी। बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। अभी वीडियो की शुरुआत करने से पहले बता दूं, आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल Notification के आइकन को ऑल पे कर लीजिए, जिससे, जिससे क्या होगा फ्यूचर में आने वाले जो भी Notification रहेंगे वो आप तक पहुंच पाएंगे। जब तक आप बेल Notification के आइकन को ऑल पे नहीं करोगे, आपके पास फ्यूचर में आने वाले जो भी Notification है वो आपके पास नहीं पहुंच पाएंगे। ये आप स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे दस हज़ार से ऊपर आपके होमगार्ड पदों की भर्ती निकाल रही है। अब भर्ती कितने थी, भर्ती के लिए मंजूरी मिली है दस हज़ार दो सौ पिचासी पदों के लिए मंजूरी मिली है। अब होगा क्या, अब ये मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बता दिया है कि आपका मार्च एंड में आपका रिजल्ट जारी कर लिया जाएगा। फिजिकल के फिजिकल जो होगा फरवरी के फर्स्ट वीक में आपका स्टार्ट कर लिया जाएगा। आपको जो ज्वाइनिंग दे दी जाएगी चुनाव से पहले आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। क्या इसके अंदर एज क्राइटेरिया रहने वाला, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आगे बढ़ते हैं और आप शुरुआत करते हैं। ये देखिए, एज की अगर बात करें तो एज इसके अंदर हो गई है बीस से पैंतालीस साल हो गई है। मेल एंड फीमेल दोनों भर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसके अंदर बारहवीं पास है, ट्वेल्थ पास है। फिर हाइट की बात करें 165 सेंटीमीटर हाइट है, 150 इसके अंदर फीमेल है। आइडेंटिटी प्रूफ इनको चाहिए, दिल्ली का ही चाहिए। अब यही दिक्कत आ जाती है और स्टेट वाले बच्चों के लिए। अब और स्टेट वाले, अदर स्टेट वाले बच्चे क्या करें, उनके लिए एक ही ऑप्शन बच जाता है। उनको मैं ऑप्शन बताता हूँ। अगर आपका कोई दिल्ली में जानकार है या कोई रिलेटिव है, उससे आप पाँच साल का पहले का एक एग्रीमेंट साइन कराइए कि पाँच साल से आप वहाँ पर रह रहे हो, और उसके बाद में उसके बाद में आप अपने आधार कार्ड के अंदर एड्रेस चेंज करा लीजिए, वो एड्रेस आप दिखाओगे तो उसके बाद ये फॉर्म आप भर पाओगे। अगर आपको दिल्ली पुलिस होमगार्ड के अंदर ही जॉब करनी है तो आपको ये तरीका अपनाना पड़ेगा। अब सिलेक्शन प्रोसीजर इसका क्या रहेगा, all all eligible eligible candidates shall appear in written written test only those who qualify in written test as per merit one point five, मतलब डेढ़ गुना of the vacancy are enrolled for physical physical के लिए fulfil the candidates of minimum height shall be permitted for physical endurance test. पहले आपका हाइट ही चेक कर ली जाएगी, उसके बाद एक उसके बाद आपका फिजिकल होगा, मतलब डेढ़ गुना बच्चे इसके अंदर पास करे जाएंगे। ये तो था इसका सिलेक्शन प्रोसीजर। अब इसका रिटर्न एग्जाम क्या होगा, रिटर्न एग्जाम के अंदर इसके अंदर क्या आएंगे, अस्सी आएंगे, एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे आपको, और उसके बाद इसके अंदर ट्वेल्थ बेस का सब कुछ रहेगा, करंट अफेयर रहेंगे, मैथमेटिक्स रहेगा, रीजनिंग रहेगी, हिस्ट्री रहेगी, ज्योग्राफी रहेगी। इस तरीके से इसका क्वेश्चन पेपर ज़्यादा हार्ड नहीं आएगा, लेकिन इस तरीके के इसके अंदर रहेंगे। ये मैंने इसका Syllabus आपको बता दिया। अब बात आ जाती है फिजिकल के अंदर क्या होगा। फिजिकल के अंदर डिस्टेंस वन किलोमीटर की रेस रहेगी मेल के लिए, आठ सौ मीटर की रेस रहेगी फीमेल के लिए।
अब क्वालिफाइंग, आपको क्वालिफाई करना है पाँच मिनट तीस second for the who have within age of बीस के और पैंतीस साल के अंदर हैं तो ये आपको इतना दिया जाएगा। छः से तीस दी जाएगी, पैंतीस से ऊपर को वाले को दिया जाएगा। और जो भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कराई जाएगी ए टू जेड आपका जो भी होगा फिजिकल वगैरह, उसको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कराई जाएगी। अभी और आगे मैं बताता हूँ क्या क्या प्रोसीजर रहने वाला है। बच्चों के डाउट आ रहे हैं कि एनसीसी वालों का क्या होगा। एनसीसी वालों के लिए बहुत बढ़िया है इसके अंदर। एनसीसी वालों को तो और ज़्यादा प्राथमिकता दी जाती है। सी सर्टिफिकेट वालों को पाँच नंबर दिए जाएंगे, बी वाले को तीन नंबर दिए जाएंगे, ए वाले को दो नंबर दिए जाएंगे। अब अब जो पहले से होम गार्ड वॉलेंट्री जो पहले से थे, जो मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि उनको प्रायिकता दी जा रही है। अब प्रायिकता के कितने नंबर दिए जाएंगे, पंद्रह मार्क्स उनको दिए जाएंगे। अब उसका भी विरोध चल रहा है कि वो पोस्टें ही खत्म कर दे रहे हैं, तो इसके अंदर होमगार्ड के अंदर इनको इंक्लूड कर लिया तो जो नए बच्चे हैं उनका क्या होगा। लेकिन बच्चों गवर्नमेंट भी दोनों का ध्यान रखती है, जो पुराने वाले हैं उनको भी बोनस मार्क्स दे रही है। आपका भत्ता और वो सब क्या रहने वाला, आपकी बेसिक की अगर बात करें तो बेसिक आपकी अट्ठारह हज़ार रहने वाली है। डीए आपका यहाँ पे छियालीस परसेंट हो गया, डीए उसके अकॉर्डिंग आपको कैलकुलेट कर लेना है। और फिर आपको कन्वेंस अलाउंस आपको बारह सौ रुपये मिलेगा। टोटल आपकी पच्चीस हज़ार से ऊपर सैलरी इसके अंदर हो जाएगी, पच्चीस हज़ार से ऊपर ही जाएगी बच्चों, कम नहीं जाएगी। अभी और बात कर होमगार्ड का लेआउट कैसे होता है। लेआउट का आप देख लो, ये देख लो, प्लाटून के अंदर पैंतीस होमगार्ड्स रहते हैं। प्लाटून कमांडर, प्लाटून हवलदार, section leader, assistant section leader तीन रहते हैं, होमगार्ड जवान सत्ताईस रहते हैं, इस प्रकार से रहते हैं। अगर बच्चों हमारी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे फ्यूचर में आने वाले Notification आप तक पहुंच सके। और बेल Notification के आइकन को ऑल पे कर लीजिए, जिससे फ्यूचर में जो भी मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा वो आप तक जरूर पहुंच पाएगी। जय हिंद, जय भारत।